जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 4 जून 2022 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शनिदेव की कृपा से आज का दिन 12 में से 5 राशियों के लिए बेहद खास रहेगा। इन 5 राशि वालों में आज है वृषभ, कर्क, कन्या, तुला और मकर राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज ज्येष्ठ मास शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पुष्य नक्षत्र से होगी और कर्क राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के तेईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के सात बज के पंद्रह मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल आठ बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल दस बज के पैंतीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में, तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो आज उड़द खा करके या अपने इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के सैंतालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपके द्वारा किए गए प्रयासों में सफलता मिलेगी, जिससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आज के दिन आप किसी के साथ पार्टनरशिप में नए काम की शुरुआत कर सकते हैं या फिर आज आपको पार्टनरशिप में कोई नया कॉन्ट्रैक्ट आदि मिल सकता है। आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा और आप कुछ महत्वपूर्ण संबंध स्थापित कर पाएंगे। आज का दिन आर्थिक रूप से बेहतर रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ 75% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है।
शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में काले कपड़े में काले उड़द रख करके दान करें और एक श्रीफल चढ़ावें। ओम सम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज अपनी योजनाओं को पूर्ण रूप से शुरू आप कर पाएंगे। यह योजनाएं आपको लाभदायक परिणाम देगी। नौकरी पेशा लोग कार्यस्थल पर अपने कार्य और कर्तव्य निष्ठा के लिए उचित प्रशंसा और सम्मान प्राप्त कर पाएंगे। आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुखमय बनाने में काफ़ी मदद मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपके काम की सराहना होगी। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 7 है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनिदेव के मंदिर में सरसों का तेल और उड़द दान करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज साहित्य, कला, लेखन, संगीत, फिल्मों या खेल जैसे रचनात्मक क्षेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा दिखाने का अवसर मिलेगा, जिसके चलते आज आपके हाथ कुछ अच्छा डील लग सकता है। आज के दिन आपके मन में किसी नए व्यवसाय या कार्य को करने का मन हो सकता है, उसमें सफलता आपको मिलेगी। वास्तविक रूप आप उसे दे पाएंगे। आज भाग्य का साथ आपको मिलेगा। आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ 95% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 2 है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनिदेव के मंदिर में हलवे का भोग अर्पित करें, शमी पत्र चढ़ावें, ओम सम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगले राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज कर्क राशि के लोगों को कई वित्तीय फायदे मिल सकते हैं। इतना ही नहीं, आज आप असीम दौलत के मालिक भी बन सकते हैं। आय के नए स्रोत आपके लिए बनेंगे। व्यावसायिक संदर्भ में अच्छा समय रहेगा। परिणाम आपके पक्ष में रहेंगे। आपकी निजी जिंदगी में फिलहाल सब कुछ अच्छा ही रहेगा। आज व्यापारी वर्ग को विशेष रूप से अच्छे फल प्राप्त होंगे। धन लाभ के योग बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक 10 है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता को मिठाई का भोग अर्पित करें, श्रीफल चढ़ावें, ओम सम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपके सहकर्मी समूह के बीच आपकी लोकप्रियता में वृद्धि करेंगे। हालांकि आज के दिन व्यावसायिक रूप से चीजें सुचारू रहेगी और आपको अच्छी प्रगति मिलेगी। आपकी आमदनी बढ़ेगी, आपको आर्थिक लाभ प्राप्त करने के नए नए रास्ते भी मिलेंगे। आज के दिन अपने से बड़ों और सज्जन व्यक्तियों का आदर सत्कार करने में अग्रणी रहें, कार्य में ज़्यादा सफलता प्राप्त करेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 85% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 6 है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में सरसों का तेल और उड़द काले वस्त्र में रख करके दान करें, शमी पत्र चढ़ावें, ओम रवि पुत्राय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज कार्य क्षेत्र में आपको अपने अधिकारियों का पूरा पूरा सहयोग मिलेगा। साथ ही आपकी आमदनी, व्यापार और अन्य कार्यों से लाभ मिलेगा। यदि आप नौकरी पेशा है तो आपकी सैलरी में बढ़ोतरी के योग हैं। आप कुछ धार्मिक कार्यों में सम्मिलित हो सकते हैं, जिसके कारण सामाजिक लोकप्रियता आपकी बढ़ेगी। आज आपको सभी का सहयोग व समर्थन मिलेगा। आज आपको भाग्य का साथ 90% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 4 है। शुभ रंग आपका लाल रंग है। लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में श्रीफल और पंचमेवा अर्पित करें, शमी पत्र चढ़ावें, ओम रवि पुत्राय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज आपकी इच्छाएं पूरी होगी। व्यावसायिक संदर्भ में महत्वाकांक्षी योजनाएं शुरू कर सकते हैं। अगर आप उच्च अध्ययन या नौकरी आदि के लिए दूर या विदेश जाना चाहते हैं तो आज आपको सफलता मिल सकती है। साथ ही आपकी कामयाबी में वृद्धि होगी, नए संपर्क स्थापित होंगे, आप कुछ प्रभावशाली लोगों से मिल पाएंगे। आज आप अपने शत्रुओं को अपने ऊपर हावी नहीं होने देंगे, बल्कि उन्हें परास्त करने में सफल रहेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक 8 है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में मिठाई का भोग अर्पित करें, श्रीफल चढ़ावें, ओम मंदाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आशावादी दृष्टिकोण के साथ कार्यस्थल पर आप बहुत ऊर्जावान रहेंगे। आप अपने व्यवहार में अत्यधिक सफल होंगे। ग्राहकों के साथ स्थायी संबंध बना पाएंगे। आप अपनी मीठी वाणी की सहायता से तथा अपनी चतुराई से कार्य में सफलता प्राप्त कर लेंगे। आप अपनी योग्यता को साबित करने के लिए बेहतर अवसरों का लाभ उठा पाएंगे। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में स्टील की कटोरी में सरसों का तेल रख करके दान करें, मिठाई का भोग अर्पित करें। ओम यमाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। लोगों की लोकप्रियता अपने चरम पर आपकी रहेगी। आप दूसरों पर अधिक प्रभाव डाल पाएंगे। यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहें तो आप व्यावसायिक क्षेत्र में अच्छी प्रगति कर पाएंगे। आपके दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। आपके द्वारा दी गई सलाह दूसरों के बहुत काम आएगी। आपकी मनोरंजन के साधनों की तरफ रुचि ज़्यादा हो सकती है। आपका पारिवारिक जीवन बहुत ही शांतिपूर्ण और खुशहाल रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में हलवे का भोग अर्पित करें, शमी पत्र चढ़ावें, ओम यमाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए अनुकूल कम रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से आज के दिन आप कुछ पुरानी बीमारियों से प्रभावित हो सकते हैं। आज आपको स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। आर्थिक तौर पर भी आज का दिन आपके लिए थोड़ा परेशानी भरा हो सकता है। आज आपका आता हुआ धन कहीं अटक सकता है, जिस वजह से आप थोड़ा असंतोष महसूस करेंगे। इतना ही नहीं, आज का दिन कामकाज के लिहाज से आपके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है।
शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में मिठाई का भोग अर्पित करें, श्रीफल चढ़ावें, शमी पत्र चढ़ा करके ओम सम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज किसी प्रतियोगिता में हिस्सा लेंगे, उन्हें मिश्रित परिणाम मिलेंगे। इतना ही नहीं, आज व्यावसायिक कार्यों में कुछ अनावश्यक तनाव पैदा हो सकते हैं। फिलहाल ऐसे आर्थिक निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए जिसमें हानि होने की संभावना ज़्यादा हो। हालांकि आज आपकी मानसिक सुस्ती खत्म हो जाएगी, आपको कोई शुभ समाचार भी मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ इक्यानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में श्रीफल अर्पित करें, पंचमेवा का भोग लगावें, किसी गरीब को वस्त्र आदि का दान करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन अनुकूल कम रहेगा। आज किसी अनजान व्यक्ति के साथ व्यवहार करते समय आपको अतिरिक्त सावधानी रखने की आवश्यकता है। आज आपकी वाणी वैसे मधुर रहेगी, जिस वजह से दूसरे लोग आपकी ओर ज़्यादा आकर्षित होंगे। अपने काम को अपने परिवार के समय में बाधा नहीं बनने दें। आज आपको सोच समझ करके व्यवहार करना चाहिए। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात शनि देवता के मंदिर में स्टील की कटोरी में सरसों का तेल रख करके दान करें, उड़द अर्पित करें, यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।